अगर पाकिस्तान करेगा ये तीन सुधार तभी चैम्पियंस ट्रॉफी में होगा बेड़ापार, नहीं तो भाई साहब मैया नैया नहीं लगेगी मझधार, मामला मुश्किल में फंस जाएगा पाकिस्तान का। अब देखिए चैम्पियंस ट्रॉफी जो है पाकिस्तान में होने वाली है, 2025 की चैम्पियंस ट्रॉफी, उसकी तैयारियां भी चलने लगी हैं। पाकिस्तानी टीम को अपने ऊपर भाई साहब ये भी होगा कि हम चैम्पियंस ट्रॉफी को अपने घर में जीतने की कोशिश करेंगे, लेकिन इस चैम्पियंस ट्रॉफी को जीतने के लिए पाकिस्तान को तीन सुधार करने बेहद जरूरी हैं, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तानी टीम पर सवाल खड़े हो रहे हैं। आ, पाकिस्तानी टीम के ऊपर बवाल मचा टी ट्वेंटी विश्व कप में, जिस तरीके से पाकिस्तान की टीम हारी, जिस तरीके से अमेरिका ने पाकिस्तान के मुंह पर तमाचा मारा, उसके बाद से ये सवाल खड़े होने शुरू हो गए हैं कि क्या पाकिस्तान की टीम अमेरिका जैसी टीमों से भी हारेगी? क्या पाकिस्तान की टीम का स्टेटस इतना गिर गया है कि अमेरिका जैसे देश भी पाकिस्तान को हरा देंगे? अब बात चैम्पियंस ट्रॉफी की है, तो भाई साहब चैम्पियंस ट्रॉफी से पहले पाकिस्तान को तीन बड़े सुधार करने पड़ेंगे। अगर ये तीन बड़े सुधार पाकिस्तान नहीं कर पाता है तो सीधी सीधी सी बात है, पाकिस्तान चैम्पियंस ट्रॉफी नहीं जीत पाएगा। सबसे पहला सुधार, टीम में मनमुटाव खत्म करना पड़ेगा। जो टीम बटी हुई है ना, दो ग्रुपों में टीम बटी हुई है, एक babar azam का ग्रुप है, एक shaheenShahAfridi का ग्रुप है, मोहम्मद रिजवान पीछे से छुक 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 चलते हुए आ रहे हैं, भाई साहब मुझे भी कप्तान बना दो। तो मामला जो है पाकिस्तानी टीम की खलबली मची हुई है, मामला जो है वो तहस नहस हो रहा है। टीम में ग्रुपिंग है, खिलाड़ी एक दूसरे से बात नहीं करते हैं, कप्तान की कोई मानता नहीं है। ऐसे में भाई साहब कौन सी टीम ऐसे जीतेगी? जिस टीम में ग्रुपिंग है, जो टीम भा, दो भागों में बट गई है, जिस टीम में फूट है, वो टीम कैसे चैंपियन बन जाएगी? तो पाकिस्तान की टीम को सबसे पहले अपनी फूट को खत्म करना पड़ेगा, ग्रुपिंग को खत्म करना पड़ेगा, खिलाड़ियों को एक दूसरे का सम्मान करना पड़ेगा, तब जाकर आप चैम्पियंस ट्रॉफी जीत सकते हो, तब जाकर आप मैच जीत सकते हो। वरना पाकिस्तान की टीम ने हराया, अभी कनाडा भी आके हरा देगी, कोई छोटी सी टीम और दूसरी आके हरा देगी, अगर पाकिस्तान की टीम का हालात यह रहेगा। उसके बाद में दूसरा जो सुधार करना पड़ेगा वो कप्तान babar azam को सुधार करना पड़ेगा। babar azam कप्तान है, कप्तान का काम होता है आ, उनके कंधों पर जिम्मेदारी होती है टीम को आगे ले जाना। अगर कप्तान ही परफॉर्मेंस नहीं करेगा, कप्तान ही मैचेस को नहीं जिताएगा, कप्तान मैच को फिनिश नहीं करेगा, तो कैसे टीम जीतेगी? अब कप्तान क्या कछुए की चाल से चलता है, छुक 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 छुक, कप्तान कछुए की चाल से चलता है, उसके बाद के जो उसकी टीम के खिलाड़ी हैं वो उससे भी धीमी चाल चलने लगते हैं। कप्तान ही टी ट्वेंटी को अस्सी के स्ट्राइक रेट से खेलता है, तो भाई साहब बाकी खिलाड़ियों से क्या उम्मीद आप रखोगे? तो babar azam को भी अपने खेल में सुधार करना पड़ेगा, मैच विनर बनना पड़ेगा, मैच जिताने पड़ेंगे, टीम को एकजुट रखना पड़ेगा। यह कप्तान के तौर पर babar azam को भी सुधार करना पड़ेगा। अगर कप्तान ही मैच विनर नहीं होगा तो बाकी टीम से आप क्या उम्मीद कर सकते हैं, बाकी टीम से आप क्या परफॉर्मेंस की उम्मीद करेंगे अगर कप्तान ही मैच परफॉर्मेंस नहीं करेगा। उसके बाद में जो तीसरी बात है वो है खिलाड़ियों पर भरोसा रखना। पाकिस्तान की टीम में उथल पुथल है, खिलाड़ियों पर भरोसा नहीं है, अच्छे खिलाड़ियों को मौका नहीं दिया जाता है, अपनी पसंद के खिलाड़ियों को खिला लिया जाता है। अब देखिए आजम खान को मौका दे दिया गया, सोचिएगा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, जबकि बाकी और जो बेहतर खिलाड़ी थे, फिटनेस वाले खिलाड़ी थे, उनको मौका नहीं दिया गया। तो ऐसे में पाकिस्तान को चीज सोचनी पड़ेगी कि आपके मैच विनर खिलाड़ी कौन से हैं, बेहतर परफॉर्मेंस वाले खिलाड़ी कौन से, उनको मौका दिया जाना चाहिए, उनको खिलाना चाहिए। आप आजम खान को मौका दे रहे हैं जबकि उनके पास ना कोई टैलेंट है, ना कोई बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं, फिटनेस भी उनकी खराब है, तो क्या, क्या कैसे जीतेगी पाकिस्तान? तो ये चीजों पर पाकिस्तान को ध्यान देना चाहिए, खिलाड़ियों को फिटनेस पर ध्यान देना चाहिए। फिटनेस बेहतर होगी तभी आप बेहतर परफॉर्मेंस कर पाएंगे। ये चीजें धोनी थोड़ा बेहतर करनी पड़ेंगी। और फील्डिंग, कैच पाकिस्तान की टीम अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज्यादा छोड़ती है, सबसे ज्यादा कैच छोड़ने वाली टीम पाकिस्तान है अगर पिछले कुछ सालों की मैं बात करूं तो। पाकिस्तान की टीम को अपने अंदर सुधार करना पड़ेगा, ग्रुपिंग खत्म करनी पड़ेगी, एकजुटता के साथ खेलना पड़ेगा, बाबर को अपने खेल पर परफॉर्मेंस पर ध्यान देना पड़ेगा, बेहतर खिलाड़ियों को मौका देना पड़ेगा और फील्डिंग बेहतर करनी पड़ेगी, फिटनेस पर ध्यान देना होगा। अगर पाकिस्तान इन कमियों को दूर नहीं कर पाता तो चैम्पियंस ट्रॉफी को भूल जाइए, भूल जाइए पाकिस्तान वालों चैम्पियंस ट्रॉफी को। तो आपका इस खबर पर क्या कहना है कमेंट करके बताइएगा। क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान की ये कमियां दूर हो पाएंगी? कमेंट करके ये भी बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान का कप्तान कौन हो ये भी बताइएगा, क्योंकि शाहीन और बाबर दोनों के बीच में खलबली मची हुई है। आप किसको चाहते हैं ये बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा क्योंकि अपडेट मिलते रहेंगे। Thank you very much.